सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेग्नोजी वीडियो टेक्टिक लिए अगर आप चाते है तो आप भी मी एवन से पोर्ट किया हुआ स्टॉक अंड्रोइड वान रॉम रेड्मी नोट फोर के लिए यूज़ कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं रेड्मी नोट फोर में अंड्रोइड वान एक्स्पेरियंस कैसा मिलता है तो नमस्ते दोस्तों मैं हूँ कोशीक तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों अगर आप औरेडी कस्टोम रॉम यूज़ किया है तो आप औरेडी जानते होंगे कैसे कस्टोम रॉम को इंस्टोल करना पड़ता है आप मेरा Others Custom ROM Installation का वीडियोस देख सकता है कैसे Custom ROM को इंस्टूल काना पड़ता है TWRP को मेरी से helpful वीडियोस का लिंक आपको वीडियो का description में मिल जाएगा और हाँ दोस्तों इस ROM के लिए आपको अलग से कोई GFs फाइल इंस्टूल करने का जरुवत नहीं है क्योंकि GFs फाइल औरेडी इंक्लूड़ेड है यह ROM के साथ तो दोस्तों चलिए आज पहले बूट अनिमेशन से सुरू करते है तो जैसी कि आप यहाँ पे देख रहा है यहाँ पे आपको Android One लोगों के साथ बहुती क्लीन एक बूट अनिमेशन मिलता है और यह ROM में आपको by default pixel launcher का support भी मिल जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं यह Android One ROM है बाट यहाँ पे कुछ Mi Services का Apps प्रिइंस्टल है तो आप Mi Services को भी Android One ROM में यूज कर पाएंगे और दोस्तों यह ROM bloatware free है और जैसी कि मैं बताया था यहाँ पे सारे के सारे Google का App प्रिइंस्टल मिल जाता है और यह है notification panel बिल्कुल stock Android look के साथ notification panel मिलता है यहाँ पे multi window का feature भी है बाट यहाँ पे आपको MIUI के जैसा split skin का अलग से कोई option नहीं मिलेगा बिल्कुल stock EOS P ROM के जैसा drag and drop multi window mode मिलता है और यहाँ पे quick switch का feature भी है अब setting में जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते है यहाँ पे भी बिल्कुल stock Android जैसा locks है setting page बे काफी clean and clear है setting page यहाँ पे about phone में जाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते है यहाँ पे device frame में में मी A1 लिखा है हाला कि यह Redmi Note 4 है और दोस्तों यहाँ पे आपको Android version मिलता है Android no.7.1.2 यहाँ पे आपको system update का नाम से भी option मिल जाता है बाट unfortunately आप directly system update यानी OTA update को install नहीं कर पाएंगे अब दोस्तों camera को देखेंगे तो camera quality is very good यह Mi का ही camera app है लेकिन यहाँ पे interface में थोड़ा सा अलग है आपको यहाँ पे 4K वीडियो रेकॉड करने के लिए भी option मिल जायाएगा और यहाँ पे बाकी सारे camera option भी अच्छा से काम कर रहा है अब दोस्तों battery backup का बात करें तो यहाँ पे battery backup बहुत ही अच्छा है जैसी कि हम लोगों को stock Android ROM में यानी AOSP ROM में अच्छा खासा battery backup मिलता है तो इसमें भी आपको battery backup अच्छा ही मिलेगा क्योंकि दोस्तों stock Android ROM में आपको हमेशा अच्छा ही battery backup मिलेगा और RAM management भी काफी अच्छा है और smooth है अब दोस्तों bugs का बात करें तो यहाँ पे मैं फिलाल दो bugs को नोटिस किया हूँ भोल्टी और फिंगर फिंगर फिंट सेंसर नौट वाकिंग अब रिलार्स जियो से कॉल नहीं कर सकते है बट 4G डेटा को यूज कर पाएंगे hope that developers आगे जल्दी से यह दो bugs को fix कर देंगे लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक अच्छा बात है कॉस्टम रॉम में Redmi Note 4 के लिए sound output थोड़ा सा कम मिलता है तो ऐसा कोई प्रॉब्लेम नहीं है यह रॉम में sound output is good overall दोस्ता अगर जो दो bugs है वो अगर fix हो जाएगा तो यह Redmi Note 4 के लिए एक बहुत ही अच्छा रॉम होगा जो लोग stock Android रॉम पसंद करते है क्यूंकि काफी clean and clear looks है bloatware free and good battery backup and good camera also और दोस्ता हमीसा वीडियो description चेक कर लिजिएगा जब भोल्टी और फिंगर फिंट यह दो bugs जब फिक्ष्ट हो जाएगा तब मैं यह रॉम का updated download link वीडियो का description में अपडेट कर दूँगा तो दोस्तों यह था एक छोटा सा review पोर्टेड मी एवन स्टॉक Android रॉम फोर Redmi Note 4 वीडियो अच्छा लगया तो वीडियो को like and share कीजिए और आप चाहे तो मेरा चैनल को subscribe भी कर सकते है So once again this is Koshik यार and see me in the next one Thank you guys, thanks a lot for watching, bye